DD Kisan, बदलते भारत की शान। DD Kisan, बदलते भारत की शान।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे लाइव फोन कार्यक्रम hello Kisan में। मैं हूं आपके साथ ज्योत्सना। Hello Kisan एक ऐसा कार्यक्रम है जिसमें हम आपको खेती किसानी से संबंधित कुछ ऐसे विषय आपके लिए लेकर आते हैं जिससे कि आपको खेती किसानी में ज़्यादा से ज़्यादा मदद मिल सके, आपकी खेती किसानी और भी ज़्यादा बेहतर हो सके। तो फिर आइए देर किस बात की आपको बता दें कि आज हम किन विषयों पर जानकारी हासिल करने वाले हैं। तो अपने लाइव फोन कार्यक्रम Hello Kisan में आज के जो हमारे दो विषय हैं वो हैं खरीफ मक्का की खेती और इसके साथ ही हम जानकारी हासिल करेंगे टमाटर, मिर्च और बैंगन की खेती के बारे में भी। अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न है, आप कुछ भी जानना चाहते हैं तो आप सीधा हमें फ़ोन कर सकते हैं हमारे टोल फ्री नंबर्स पर, जो कि है एक आठ शून्य शून्य एक एक तीन शून्य छः शून्य और एक आठ शून्य शून्य एक एक तीन शून्य छः एक। जब भी आप इन नंबर्स पर फ़ोन करेंगे आपका कोई भी शुल्क नहीं लगेगा। हमारा व्हाट्सएप नंबर भी आप नोट कर लीजिए। हमारा व्हाट्सएप नंबर है आठ आठ शून्य शून्य पाँच दो शून्य सात एक सात। इस पर भी आप सीधे हमें मैसेजेस जो है वो अपने भेज सकते हैं, अपने सवाल लिखकर हमें सीधा व्हाट्सएप कर सकते हैं। हम कार्यक्रम में पूरी कोशिश करेंगे आपके सवालों को शामिल करने की। हमारा ईमेल आईडी भी लिख लीजिए। हमारा ईमेल आईडी है hello Kisan दो हज़ार पंद्रह एट जी मेल डॉट कॉम। तो इसके साथ ही हमने आपको तीन विकल्प जो हैं अपने आज के कार्यक्रम के लिए दे दिए हैं और आप तीनों में से कोई भी एक विकल्प को चुन सकते हैं आसानी से, चाहे आप हमें फ़ोन कीजिए या व्हाट्सएप या ईमेल के जरिए अपने प्रश्न भेज सकते हैं। आइए आपका परिचय जो है हमारे स्टूडियो में मौजूद जो विशेषज्ञ हैं उनसे करवा दें। हमें आ, खरीफ मक्का की खेती के बारे में ज़्यादा जानकारी देने के लिए मौजूद हैं डॉक्टर शंकर लाल जाट जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे आज के कार्यक्रम में।
नमस्कार।
टमाटर, मिर्च और बैंगन की खेती के बारे में हमें ज़्यादा जानकारी देंगे श्री गोगराज, डॉक्टर गोगराज सिंह जाट जी। तो गोगराज जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार जी। जी नमस्कार।
तो ये हैं हमारे आज के दो विशेषज्ञ जो कि विषय से संबंधित आपको देंगे कुछ खास जानकारियां। तो आइए सबसे पहले हम जो है वो बातचीत की शुरुआत करते हैं डॉक्टर शंकर लाल जी से। तो सबसे पहले तो आपसे सर मैं ये जानना चाहूँगी कि जैसे कि मक्का की खेती हमारे देश के काफ़ी हिस्सों में जो है वो होती है और कई हमारे किसान इस वक्त इसकी खेती कर भी चुके हैं, तो अभी अगर हम वर्तमान स्थिति के बारे में जानना चाहें तो वर्तमान स्थिति में कितनी जो है वो इसकी खेती हो चुकी है, क्या बताएंगे?
देखिए, वर्तमान स्थिति में अभी भारत में पिछले साल की तुलना में हमारे यहाँ लगभग पाँच लाख हेक्टेयर में ज़्यादा मक्का की बुआई हुई है और अभी इस आज के आंकड़ा है उसमें छिहत्तर लाख हेक्टेयर में मक्का की बुआई हो रखी है, जो कि मतलब एक रिकॉर्ड की तरफ बढ़ रही है। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो ज्योत्सना जी मैं बताना चाहता हूँ किसानों को कि इसमें महत्वपूर्ण घटक है कि भारत सरकार ने पिछले अक्टूबर महीने में मक्का को बायो इथेनॉल बनाने के लिए अनुमति दी थी और इसकी वजह से जो अभी बाज़ार में जो भाव चल रहे हैं वो आपके समर्थन मूल्य या समर्थन मूल्य से ज़्यादा है, जबकि इसमें सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं है, कोई इसका परचेज नहीं है।
हम्म। हम्म। जी।
हालांकि सरकार ने ये भी कहा है कि अगर मा, मा, मार्केट में भाव गिरते हैं तो सरकार इसको नाफेड और एनसीसीएफ द्वारा समर्थन मूल्य पर खरीद करेगी और खरीद करके फिर बायो इथेनॉल बनाने वाली इंडस्ट्री को देगी।
हम्म।
जो भारत सरकार का 2030 में लक्ष्य था कि हम 20% इथेनॉल ब्लेंडिंग इन पेट्रोल करेंगे, उसको 2025-26 में प्रीपोन कर दिया गया।
जी।
तो उसके लिए मक्का को एक प्रमुख फसल माना गया और मक्का की फसल वाले जो किसान हैं उनको ये बोला कि आप अन्नदाता नहीं हैं, आप अन्नदाता से ऊर्जादाता भी बन रहे हैं।
हम्म।
तो एक ये महत्वपूर्ण घटक है जो महत्वपूर्ण डेवलपमेंट है, मैं सबके सामने आज बताना चाहता हूँ।
हम्म।
तो इसकी वजह से अगर किसान भाई जो भी मक्का की खेती कर रहे हैं उसको बहुत अच्छे से करें और जो आपका बाज़ार में जो मूल्य है वो पिछले दो तीन साल से अच्छा नहीं मिल पा रहा था, आ, क्योंकि कोविड आने से मुर्गी का जो आहार है वो उसकी खपत कम हो गई थी, जो कि 55% मक्का का खपत करती है।
हम्म। जी। हम्म, बिल्कुल।
जी।
और इसके संबंध में और भी ज़्यादा आपसे यहाँ पर हम डॉक्टर शंकरलाल जी ज़रूर जानकारियाँ हासिल करेंगे और साथ ही आपके प्रश्नों को भी अपने कार्यक्रम में हम ज़रूर शामिल करेंगे। जो हमारे दर्शक मक्का से संबंधित कुछ भी जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो आप सीधे व्हाट्सएप के ज़रिए या फ़ोन करके अपने प्रश्न हमारे साथ साझा कर सकते हैं। इस विषय में हम आगे बढ़ें उससे पहले देखते हैं इसी पर आधारित एक खास रिपोर्ट।
मक्का की खेती के लिए अच्छी जल निकास वाली बलुई दोमट मिट्टी अच्छी रहती है। सिंचित क्षेत्रों में मक्का की बुआई मानसून आने के 10-15 दिनों पहले कर देनी चाहिए। वर्षा आधारित क्षेत्रों में आमतौर पर वर्षा के आने पर ही मक्का की बुआई की जाती है। अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में मेड़ बनाकर उनके ऊपर मक्का की बुआई करनी चाहिए। कम वर्षा वाले क्षेत्रों में कुंड में बुआई करनी चाहिए। मक्का की बुआई के लिए संकर किस्मों के लिए 20 से 22 किलो, संकुल किस्मों के लिए 18 से 20 किलो और देसी छोटे दाने वाली किस्मों के लिए 16 से 18 किलो बीज प्रति हेक्टेयर की दर से काफी रहते हैं। मक्का में पंक्ति से पंक्ति और पौधे से पौधे की दूरी 75 बाय 20 सेंटीमीटर या 60 बाय 25 सेंटीमीटर रखनी चाहिए। अगर मक्के की बुआई बेबी कॉर्न और पॉपकॉर्न के लिए की जा रही है तो पौधों के बीच की दूरी 60 बाय 20 सेंटीमीटर सही रहती है।
किस्मों की बात करें तो मक्का की उन्नत संकर किस्में जैसे पूसा जवाहर, संकर मक्का एक, उन्नत पूसा एच एम चार, उन्नत पूसा एच एम आठ और एस छह दो एक सात किस्में लगाई जा सकती हैं। हालांकि किस्मों का चयन अपने इलाके के हिसाब से करना अच्छा रहता है। किसान बीज बोने से पहले बीजोपचार जरूर कर लें। जिन इलाकों में दीमक का प्रकोप होता है वहां आखिरी जुताई पर क्लोरपायरीफॉस 20 ईसी दवा की 2.5 लीटर मात्रा को 5 लीटर पानी में घोलकर 20 किलो बालू में मिलाकर प्रति हेक्टेयर की दर से बुआई से पहले मिट्टी में मिला दें। उर्वरकों की बात करें तो मिट्टी की जांच के आधार पर ही उर्वरकों का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर मक्का की बुआई बलुई मिट्टी में की जाती है या खेत में जिंक की कमी हो तो 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से जिंक सल्फेट को खेत में बुआई से पहले डालना चाहिए। मक्का की खेती में निराई गुड़ाई द्वारा खरपतवार नियंत्रण के साथ ही ऑक्सीजन का संचार होता है। पहली निराई अंकुरण के 15 दिनों बाद कर देनी चाहिए और दूसरी निराई 35 से 40 दिनों बाद करनी चाहिए।
तो अभी आपने मक्का से संबंधित देखी हमारी ये विशेष रिपोर्ट। आइए कार्यक्रम में जो है वो हम यहाँ पर बढ़ते हैं आगे और हम यहाँ रुक कर लेते हैं डॉक्टर गोगराज का। तो डॉक्टर गोगराज जी, अब आपसे मैं ये जानना चाहूँगी, क्योंकि आपका विषय है, आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर टमाटर, मिर्च और बैंगन की खेती के बारे में। तो अभी वर्तमान स्थिति जो है वो इन तीनों फसलों की कैसी है? क्या यहाँ पर नर्सरी जो है वो किसान तैयार कर चुके हैं या उसकी नर्सरी की रोपाई की स्थिति जो है वो चल रही है, क्या बताना चाहेंगे?
जी देखिए, अगर हम टमाटर, बैंगन और मिर्च की बात करें तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण सब्जी फसलें हैं जिनकी जो रोपाई है वो जुलाई और अगस्त के माह में होती हैं और जिनकी जो पौधशाला है वो तैयार की जाती है जून के अंतिम सप्ताह से लेके जुलाई तक। तो ये जो तीनों फसलें हैं ये वर्ष में तीन बार लगाई जाती है, तीन बार इनकी पौध तैयार की जाती है और फिर इनकी रोपाई की जाती है। तो अभी जो बैंगन है उसकी रोपाई चल रही है और जो टमाटर की फसल है और मिर्च की, उसकी अभी पौधशाला तैयार की जा रही है। तो पौधशाला जो तैयार की किसान भाई जो कर रहे हैं वो अच्छे से करें, बीज का जो उपचार है वो पहले कर लें बुआई से पहले, क्योंकि अगर हम बीज उपचार नहीं करते हैं तो इस मौसम में आर्द्र गलन की समस्या है वो बहुत अधिक आती है, जो हमारी जो नर्सरी होती है। और नर्सरी जब भी तैयार करें किसान भाई पौधशाला, वो उठी हुई क्यारियों में तैयार करें। उठी हुई क्यारियों में जब पौधशाला तैयार करते हैं तो उससे क्या होता है कि जो पानी, जो बरसात होता है उससे पानी उसमें ठहरता नहीं है, पानी निकल जाता है, जिससे कि आर्द्र गलन की समस्या कम आती है। और जो बीज का जो उपचार करते हैं वो फफूंदनाशक दवा है, जिनमें हम बहुत सारी दवाएं हैं जैसे कैप्टान, थायरम, बाविस्टीन, इनका प्रयोग करना चाहिए। दो ग्राम दवा प्रति किलोग्राम बीज के हिसाब से सूखा उपचार करना चाहिए, उसके बाद में ही बुआई करें। और लगभग इन तीनों फसलों की जो पौध है वो लगभग 25 से 30 दिन में तैयार हो जाती है।
जी।
उसके बाद में हम इनको मुख्य खेत में रोपाई कर दें और रोपाई है वो शाम के समय करनी चाहिए, जिससे कि जो रात का तापमान है वो कम होता है, जिससे कि पौधा अच्छे से विकसित हो सके आगे जाकर।
विकसित कर पाए।
और अगर हम पौध इस प्रकार से अगर तैयार नहीं कर रहे हैं, विषाणु रहित अगर हम पौध तैयार करना चाहते हैं तो जो प्लग ट्रे और जो प्रो ट्रे कहते हैं, जो प्लास्टिक की ट्रे आती है, उनमें भी हम इन तीनों फसलों की पौध तैयार कर सकते हैं।
हम्म। जी।
तो अभी ये उचित समय है तीनों जो ये फसलें हैं टमाटर, बैंगन और मिर्च, इनकी खेती करने का। जो खरीफ की फसल है, अगर हम इसको अगस्त में अगर पौध मुख्य खेत में रोपाई करेंगे तो ये दिसंबर तक हमें उत्पादन देगी। और जो आगे किसान भाई इसकी सर्दी की फसल लेना चाहते हैं वो लगभग सितंबर अक्टूबर में इसकी मुख्य खेत में रोपाई करें।
जी। जी।
और जो गर्मी की फसल लेना चाहते हैं वो लगभग जनवरी के माह में इसकी रोपाई करें, जिससे कि वो अप्रैल और माह में इसके फल ले सके।
हम्म, बिल्कुल, और इसके बारे में भी आपसे विस्तृत जानकारी ज़रूर हासिल करेंगे, कौन सी अच्छी किस्में हैं, किस तरीके से जो है वो खेत की तैयारी करें, वर्तमान स्थिति में जिस तरीके से अभी बरसात का जो है वो मौसम चल रहा है, सावन का मौसम चल रहा है, तो इसमें कौन-कौन से रोग और कीट लगने का प्रकोप रहता है, खरपतवार नियंत्रण कैसे करें, ये तमाम जानकारियां आपसे हम ज़रूर हासिल करेंगे।
जी।
लेकिन पहले देखते हैं इसी विषय पर आधारित हमारी खास रिपोर्ट।
खरीफ में टमाटर, मिर्च और बैंगन की खेती की जा सकती है। पहले बात करते हैं टमाटर की। जाड़े के टमाटर की फसल के लिए बीज की बुआई पौधशाला में की जाती है। इसके लिए मुक्त परागित किस्मों के लिए 350 से 400 ग्राम और संकर किस्मों के लिए 200 से 250 ग्राम बीज को 1 ग्राम कैप्टॉन या थीरम से उपचारित करके 17 बाय 3 फीट आकार की 8 ऊंची क्यारियों में लगाएं। हल्का पानी फव्वारे से देते रहें। आप टमाटर की पूसा रूबी, पूसा 120, पूसा शीतल, पूसा उपहास, पूसा गौरव, पूसा सदाबहार और पूसा हाइब्रिड दो किस्में लगा सकते हैं। जुलाई की फसल नवंबर में तैयार हो जाती है। वहीं बैगन की बात करें तो बैगन की फसल गर्मी और वर्षा ऋतु की फसल है। इसकी बुआई के लिए अच्छे जल निकास वाली बलुई दोमट मिट्टी सही रहती है। मिट्टी का पीएच मान 6 से 7 के बीच होना चाहिए। अच्छी जमाव क्षमता वाले 400 ग्राम और 250 से 300 ग्राम संकर किस्मों के बीज एक हेक्टेयर के लिए काफी रहेंगे। आप अगेती बैगन की पूसा पर्पल क्लस्टर, पूसा बिंदु, पूसा अंकुर, पूसा संकर 5, पूसा श्यामला, पूसा संकर पंजाब सदाबहार और काशी तरु किस्में लगा सकते हैं। वहीं गोल बैगन की उन्नत किस्में जैसे काशी संदेश, पंत ऋतुराज और रामनगर जॉइंट भी लगा सकते हैं। मिर्च की बात करें तो किसान हरी मिर्च की पूसा सदाबहार किस्म लगा सकते हैं। हरी मिर्च की इस किस्म की बुआई पूरे भारत में की जा सकती है। बुआई के बाद आप एक हेक्टेयर से पिचानवे क्विंटल हरी मिर्च की पैदावार ले सकते हैं। हरी मिर्च की इस किस्म के पौधे सीधे होते हैं और उनकी ऊंचाई 60 से 80 सेंटीमीटर तक होती है। हरी मिर्च की लंबाई 6 से 8 सेंटीमीटर होती है और एक गुच्छे में 6 से लेकर 14 हरी मिर्च तक होती हैं। हरी मिर्च की पूसा सदाबहार किस्म रोपाई के 75 से 80 दिनों बाद तैयार हो जाती है।
हरी मिर्च की बुआई के लिए एक से डेढ़ किलो बीज लें। बीजों की इतनी मात्रा एक हेक्टेयर रकबे के लिए काफी रहेगी। बुआई करते समय पंक्ति से पंक्ति की दूरी 45 से 60 सेंटीमीटर और पौध से पौध की दूरी 30 से 45 सेंटीमीटर रखें। बुआई के तुरंत बाद पहली सिंचाई कर दें।
तो अभी आपने देखी है विशेष रिपोर्ट। आपको एक बार फिर से हम बता दें कि आज जो हमारे Hello Kisan Live कार्यक्रम के विषय हैं वो है खरीफ मक्का की खेती, और इसके साथ ही आप ये भी जान सकते हैं कि किस तरीके से आप टमाटर, मिर्च और बैंगन की खेती भी आसानी से कर सकते हैं और कैसे उनसे आर्थिक लाभ आप प्राप्त कर सकते हैं। अगर दोनों विषयों के संबंध में आपके मन में कोई भी प्रश्न है, कोई भी शंका है, आप कुछ भी जानना चाहते हैं तो बेहिचक आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। हमारे टोल फ्री नंबर्स हैं एक आठ शून्य शून्य एक एक तीन शून्य छः शून्य और छः एक। अगर आप इन नंबर्स पर फ़ोन करेंगे आपका कोई भी शुल्क नहीं लगेगा। केवल आपने अपने टीवी की आवाज़ को बिल्कुल बंद रखना है, खासतौर से जिस दौरान आप अपना प्रश्न विशेषज्ञों से पूछ रहे हो। हमारा व्हाट्सएप नंबर आठ आठ शून्य शून्य पाँच दो शून्य सात एक सात, इस पर भी आप अपने सीधे मैसेजेस जो है वो हम तक पहुंचा सकते हैं। ईमेल आईडी hello Kisan दो हज़ार पंद्रह at Gmail dot com, email के ज़रिए भी आप अपने प्रश्न हमको लिख के भेज सकते हैं। अब डॉक्टर शंकर लाल जी, अब आपसे मैं ये जानना चाहूँगी, क्योंकि हम बात करें खरीफ मक्का की, तो इसके संबंध में आपसे एक मैं ज़रूर प्रश्न लेना चाहूँगी, लेकिन हमारे पहले कॉलर जो है वो विपिन जी सागर मध्य प्रदेश से जुड़ चुके हैं फोन लाइन पर। पहले उनका सवाल लेते हैं। हेलो
जी नमस्कार मैम।
विपिन जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। अपना सवाल पूछिए, क्या जानना चाहेंगे?
हाँ जी मैम, मेरे दो सवाल हैं। पहला सवाल ये था कि मिर्ची और टमाटर की नर्सरी को कैसे संभाल के रखें, क्योंकि बारिश बहुत तेज होती है मैम, तो नर्सरी को संभालना बहुत मुश्किल हो जाता है और बहुत कई बार किसानों का नुकसान भी हो जाता है, तो इसके बारे में विशेष सावधानियां जानना था। और दूसरा सवाल ये था मैम कि मक्के की फसल बीस से एक महीने, बीस दिन से एक महीने तक की हो गई है, तो खाद कैसे देना है?
हम्म
कुछ लोग छिड़काव कर रहे हैं, कुछ लोग पेड़ों पेड़ों पर खाद रख देते हैं ऐसे, तो कैसा खाद देने की सही प्रक्रिया क्या है?
हम्म जी बिल्कुल। तो शंकर लाल जी, पहले तो आपसे हम मैं यही जानना चाहूँगी, जो हमारे दर्शक ने इस वक्त आपसे प्रश्न किया है, क्या बताएंगे इसके बारे में?
जी। देखिए विपिन जी और बाकी किसान भाइयों से ये मैं कहना चाहता हूँ कि जो मक्का में खाद देने की प्रक्रिया है खड़ी फसल में, वो आपको 20 से लेकर 30 दिन के आसपास हम देते हैं, क्योंकि इस अवस्था के ऊपर ये होता है कि पौधे में भुट्टे की साइज़ डिसाइड होती है, कितना बड़ा भुट्टा आएगा। हालांकि हमें पता नहीं होता कि इतनी छोटी अवस्था में 30 दिन के आसपास आपके भुट्टे की साइज़ डिसाइड होगी। तो आपको खाद ज़रूर देना है, और खाद देने का तरीका ये है कि आपको पौधे के जितना आप पास में देंगे, ठीक है, पास में आपको देने का मतलब यह है कि जड़ों के पास उसके 10 सेंटीमीटर अमूमन इसके आसपास आप बिखेर के देते हैं तो आपका अंदर ज़्यादा इसके अंदर दक्षता क्षमता बढ़ती है। और हमने ये देखा है कि आप 10 से लेकर 20% तक इसकी दक्षता बढ़ा सकते हैं। तो आप पौधे के पास देंगे वो ज़्यादा अच्छा है। अगर आप छिड़क के बहुत लगाते हैं तो उससे क्या होता है कि कुछ पौधे के आपके जो पत्ते हैं उनके ऊपर भी जलन हो जाती है, जल जाते हैं पत्ते और इससे नुकसान होने की संभावना रहती है। और काफ़ी उर्वरक जो आप लगाते हैं, जैसे एक किसान अगर पौन बैग यूरिया लगा रहा है, बैग यूरिया लगा रहा है और एक पूरा एक बैग लगा रहा है, तो आप पौन बैग में भी उतनी यील्ड लेंगे, उपज ले सकते हैं जितनी आप एक बैग में लगा के कर सकते हैं। तो खाद की मात्रा भी आप कम कर सकते हैं और आप उपज भी बढ़ा सकते हैं अगर आप पौधे के पास देंगे। और इसमें सबसे अच्छा ये भी है कि अगर उसके पास में अगर कोई खड्डा करके देना चाहता है, गड्ढा करके देना चाहता है, और जो एक पाँच एम एल का ढक्कन आता है उस ढक्कन के आसपास एक एक पौधे के पास में अगर ऐसे देना चाहता है तो वो सबसे बेस्ट मेथड है। उसमें ज़्यादा आपको ज़्यादा उपज आने की संभावना रहती है, लेकिन इसमें काफ़ी आपकी मजदूरी लगती है। तो सबसे अच्छा मेथड है विपिन जी, आप इसके पौधे के बिल्कुल साथ में लगाएं और साथ में लगाने के बाद आप मिट्टी चढ़ा दें। ये सबसे बढ़िया महत्वपूर्ण जानकारी।
जी बिल्कुल। और इसी के साथ अब डॉक्टर गोगराज आपके पास भी मैं आना चाहूँगी, क्योंकि हमारे जो दर्शक हैं उनका प्रश्न आपसे भी था कि किस तरीके से नर्सरी को जो है वो संभाल के रखना चाहिए, क्या बताएंगे आप इसके बारे में?
जी। जी। जी देखिए, इन्होंने जो प्रश्न किया था कि अभी बारिश का मौसम है और वो नर्सरी तैयार कर रहे हैं तो कैसे तैयार करें, क्योंकि बारिश जब होती है बहुत ज़्यादा तो नर्सरी जो पौधशाला होती है उसमें पानी भर जाता है। तो मैंने पहले भी कहा था शुरुआत में कि जब भी आप नर्सरी तैयार करें तो इस मौसम में विशेषकर आप उठी हुई क्यारियों में तैयार करें और जो उठी हुई जो क्यारियाँ हैं या बेड है वो उनकी जो ऊंचाई है वो लगभग 15 से 20 सेंटीमीटर होनी चाहिए। जैसे आप उठी हुई क्यारियों में तैयार करेंगे तो जब भी बरसात होगी वो पानी अपने आप ऑटोमेटिक नीचे चला जाएगा। तो आप उठी हुई क्यारियों में तैयार करें। इसके अलावा अगर बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है तो आप जो प्लास्टिक नर्सरी का एरिया बहुत छोटा होता है जिसमें हम चार से पाँच बेड तैयार करते हैं जिनकी जो लंबाई होती है वो आवश्यकता अनुसार रखते हैं और जो चौड़ाई है लगभग 80 सेंटीमीटर से एक मीटर तक हम रखते हैं ताकि हम खरपतवार आसानी से निकाल सकें। तो उसको एक झोपड़ी के आकार का एक पॉली हाउस बनाकर उसको ढक दें। जब भी बारिश हो ढका रहे और बारिश जब ना हो तो उसको पॉलीथीन को हटा दें जिससे कि उस एरिया में पानी ना भरे ना भरे। तो ये ध्यान रखना। दूसरा ये है कि आप इस मौसम में जब नर्सरी तैयार करते हैं तो आप जो प्लग ट्रे है, प्रो ट्रेज है, उसमें भी तैयार कर सकते हैं। उनको बारिश के मौसम में आप अपने घर में या कहीं भी जहाँ पर सुरक्षित जगह वहाँ पे रख सकते हैं। दिन में आप उनको बाहर रख सकते हैं धूप में, जब भी आपको मौसम के हिसाब से आप उनको एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जा सकते हैं। और बीज उपचार जरूर करें। अगर आपका बीज उपचारित नहीं है तो फफूंदनाशक जो दवा है बाविस्टीन, थीरम या कैप्टान या कैप्टाफ जो दवा है उसका दो ग्राम प्रति किलोग्राम बीज के हिसाब से सूखा उपचार करें, जिससे कि आर्द्र गलन की समस्या नहीं आती है। ये एक भयंकर बीमारी होती है जो नर्सरी में पौधशाला में देखी जाती है, जिससे कि आठ से दस घंटे के अंदर ही पौधे ज़मीन पर गिर जाते हैं और मुरझाकर सूखने लगते हैं, जिससे कि पूरी पौध पौध नष्ट हो जाती है। और बीज उपचार करने के बाद में भी आप बारिश अगर लगातार हो रही है तो आप चार से पाँच दिन के अंतराल पर दो ग्राम जो कैप्टान दवा है उसको लेकर उसका एक पानी लीटर में घोल बनाकर उसके हिसाब से आप उसमें हल्की हल्की सिंचाई कर दे, ताकि जो फफूंदनाशक जो बीमारी है, जो आर्द्र गलन है, उसकी समस्या नहीं आएगी।
जी बिल्कुल, और इसी के साथ कार्यक्रम में जो है वो चर्चा आगे भी हम जारी रखेंगे। फिलहाल के लिए वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, जल्द लौटेंगे वापस, कहीं मत जाइए, देखते रहिए हमारा लाइव फोन कार्यक्रम Hello Kisan.
अरे सुन तो।
मुझे क्या सुनाना चाहते हो? जो सुनाओ मेरी सौतन को।
किसको?
अरे वही तुम्हारा मोबाइल फोन जिससे सुबह शाम दिन रात चिपके रहते थे और कहते थे किसान कॉल सेंटर से बातें हो रही हैं। हुँ?
अच्छा ये बात है।
हाँ, क्यों, क्या हुआ? अब बात नहीं होती क्या?
अब तो झट से बात हो जाती है।
ऐसा क्या?
हाँ, अब तो ज्यादा लाइनें और खास तकनीक के कारण खेती के माहिरों से तुरंत बात हो जाती है। और अगर कभी लाइन व्यस्त हो तो अपनी समस्या फोन पर रिकॉर्ड करा दो, वहां से फोन आ जाता है और समस्या की हल का मैसेज भी आ जाता है। ये देखो आ गया।
अरे वाह, इसका मतलब इंतजार की घड़ी अब खत्म।
हाँ।
तभी मैं सोचूं कि आजकल मुझ पर इतना प्यार क्यों आ रहा है।
<laughs>
कृषि संबंधी समस्याओं का अपनी भाषा में तुरंत हल पाने के लिए पूरे भारत में किसी भी फोन से हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क करें। किसानों का दोस्त, किसान कॉल सेंटर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे लाइव फोन कार्यक्रम Hello Kisan में, जहां आज हम बात कर रहे हैं कि किस तरीके से टमाटर, मिर्च और बैंगन की खेती आप कर सकते हैं। और इसके साथ ही हम ये भी जानकारी हासिल कर रहे हैं कि खरीफ मक्का की खेती आपने कैसे करनी है, कौन कौन सी ऐसी मुख्य सावधानियां हैं जिनको आप बरत सकते हैं और अपनी अच्छी फसल जो है वो आप हासिल कर सकते हैं। अगर मन में कोई भी प्रश्न है तो फ़ोन उठाइए और हमें फ़ोन कीजिए टोल फ्री नंबर्स पर एक आठ शून्य शून्य एक एक तीन शून्य छः शून्य छः एक। व्हाट्सएप और ईमेल के जरिए भी आप हमारे साथ जो है वो अपना संपर्क बिठा सकते हैं। हमारे अगले कॉलर जो है वो इस वक्त फोन लाइन पर मौजूद है, आइए उनका सवाल है। Hello hello
Hello madam. Hello
जी गणेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। महाराष्ट्र से आपने हमें फोन किया है, अपना प्रश्न पूछिए और अपने टीवी की आवाज को पहले बिल्कुल बंद कर दीजिए।
हाँ, हेलो मैडम, हम टमाटर लगाना चाहते हैं, मौसमी में लगाना लगाना चाह।
ठीक है, टमाटर लगाना चाहते हैं आप इस अभी इस मौसम में, तो आप ये जानना चाहते हैं कि लगा सकते हैं या नहीं?
नहीं मैडम, मौसमी में लगाना लगा सकते हैं क्या?
लगाया था पर लगा नहीं है।
नहीं नहीं, मौसमी में लगा सकते हैं क्या? मौसमी हमारे खेत में मौसमी में लगा सकते
मौसमी,
मौसम्बी के साथ।
हैं क्या?
ठीक है ठीक है ठीक है, बिल्कुल मौसमी के साथ लगा सकते हैं या नहीं टमाटर?
जी। आ, जी गणेश जी, देखिए, अगर आपने मौसम्बी का जो बगीचा लगा रखा है उसमें आप टमाटर लगाने की बात कर रहे हैं तो बिल्कुल आप लगा सकते हैं। पहले ये देखना होगा कि आपने मौसम्बी की कौन सी किस्म लगाई है, उसकी बढ़वार कितनी हुई है और वो कौन किस अवस्था में अभी। अगर आपने बगीचा अभी लगाया है तो आप इंटरक्रॉपिंग इसमें कर सकते हैं और टमाटर की खेती आराम से कर सकते हैं, आसानी से कर सकते हैं। लेकिन जो आपके बगीचे जो पौधे लगे हुए हैं मौसमी के, उसके नज़दीक टमाटर के पौधे ज़्यादा ना हो। एक पौधे से दूसरे के बीच में दो या तीन कतार टमाटर की फसल की हो तो आपको अच्छी उपज मिलेगी। जी आप लगा सकते हैं ज़रूर।
बिल्कुल। और इसी के साथ यहाँ पर डॉक्टर शंकरलाल जी आपके लिए एक प्रश्न आया है हमारे पास व्हाट्सएप के जरिए, और ये लिखते हैं रवि कुमार जी हिमाचल प्रदेश के नाला नालागढ़ से, और ये इनका प्रश्न ये है कि मक्का की फसल में बांसी घास खरपतवार को कैसे नियंत्रित कर सकते हैं, क्या बताएंगे?
देखिए, जो बांसी घास है, अभी जितनी भी खरपतवार नियंत्रण की जो दवाई है या इस चीज़ से उनसे नियंत्रण अभी नहीं हो रहा है। एक नई खरपतवार नियंत्रण की दवा आने वाली अगले साल ये मार्केट में आएगी। अभी जो बांसी घास है उसके नियंत्रण के लिए केवल आपके पास निराई गुड़ाई है। आप चाहते चाहे तो दो पंक्ति के बीच में जो आप हल चला सकते हैं, और इसके साथ साथ ही आप वो जो देखिए, आप ऐसा करिए, जितने बांसी घास आती है आपके देखिए खेत के अंदर पाँच परसेंट या दस परसेंट, इसके लिए आप पहले दूसरे खरपतवार को मार दें और जहाँ पे भी आपको बांसी घास दिख रही है वहाँ जाके इसका सेलेक्टिव नियंत्रण कर लें। तो ये इन्होंने बिल्कुल ही बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है और इसके लिए आपको अगले साल अडंगो के नाम से एक ऐसी दवाई है वो आपको मार्केट में अवेलेबल होगी, आ, या मतलब उसका बहुत एडवांस स्टेज में ट्रायल चल रहा है। लेकिन आपको अभी यही है कि आप केवल निराई गुड़ाई करके इसका नियंत्रण कर सकते हैं और जो जितने बाकी दूसरे खरपतवार हैं उनके नियंत्रण के लिए आप टेम्बोट्रियन या टोप्रामेजोन या हेलोसल्फ्यूरन मिथाइल जो दवाई है उनका प्रयोग करके नियंत्रण कर लें, फिर बाद में इसको निकाल लें।
और इसकी मात्रा कितनी लेनी चाहिए, जो अभी आपने यहाँ पर दवाएं बताई हैं उनको कितनी मात्रा कितने पानी के अंदर किस हिसाब से, और छिड़काव जो है वो कब करें, सुबह के समय करें, शाम में, और क्योंकि बरसात का मौसम भी है तो उसको थोड़ा ध्यान में रखें।
आ, जी। देखिए, अगर किसानों के खेत में मोथे की समस्या ज़्यादा है तो उसको हेलोसल्फ्यूरन मिथाइल वाली दवा है उसका छिड़काव करना है। एक एकड़ के अंदर तीस ग्राम तीस मिली तीस ग्राम दवाई लगती है और आप 200 से 250 मिलीलीटर पानी में डाल के करें। इसमें आपको सावधानी ये रखनी है कि खेत में नमी होनी चाहिए और जो मोथा है वो आपको चार से छः पत्ती का होना चाहिए। आपका मोथा बिल्कुल सूख जाएगा अगर खेत में नमी है और ये पत्ती से भी लेता है और जड़ से भी लेता है। इसके अलावा बाकी दूसरे सारे खरपतवार हैं उनके नियंत्रण के लिए मोथे को भी वो करते हैं काफ़ी हद तक। उसमें आपका टेम्बोट्रियन है जिसको 115 मिलीलीटर प्रति एकड़ के हिसाब से डालना है और इसका अगर हम छिड़काव करते हैं तो आपका काफ़ी हद तक मतलब सारे खरपतवार लगभग आपके नियंत्रण में आ जाते हैं। तो आपको 20 25 से लेकर 20 से लेकर 30 दिन के बीच में, और इवन अगर आपने पहले कोई खरपतवार नाशी का यूज़ नहीं किया तो उससे पहले भी 15 दिन के आसपास भी हमने देखा है कि इसकी डोज का छिड़काव कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपके लगभग सारे खरपतवार नियंत्रण हो जाएंगे। जो मैंने तीसरी दवा बताई है वो टोप्रामेजोन है, उसको एट्राजिन के साथ मिला के छिड़कना है। 400 ग्राम एट्राजिन का पैकेट और आपको टोपरामेजोन का 25 ग्राम का पैकेट। तो ये दोनों अगर एक साथ मिला के छिड़कते हैं तो टोपरामेजोन जो उगे हुए खरपतवार है उनको मार देती है और एट्राजिन है वो आपका भविष्य में जो आने वाले खरपतवार हैं उनको मार देती है।
हम्म जी बिल्कुल। हमारे अगले कॉलर इस वक्त उमेश जी महाराष्ट्र से फोन लाइन पर मौजूद है, आइए उनका सवाल है। हेलो
हेलो
उमेश जी, आपका स्वागत है कार्यक्रम में, अपना सवाल पूछिए, क्या जानना चाहते हैं?
मैम हम जानना चाहते हैं टमाटर में कौन सी किस्म है महाराष्ट्र में जो ज़्यादा ज़्यादा निकलती है।
ठीक है, बिल्कुल। तो इनका सवाल ये है डॉक्टर गोगराज की टमाटर की कौन सी अच्छी किस्म जो है वो महाराष्ट्र में लगा सकते हैं?
जी। देखिए, अगर आप जो सामान्य किस्में जिनको हम देसी किस्में बोलते हैं, अगर वो लगाना चाहते हैं तो हमारे पूसा संस्थान की किस्में हैं जिनमें पूसा रूबी है, पूसा 120 है, वो दोनों किस्में अच्छी किस्में हैं जो आप वहाँ लगा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप संकर किस्में लेना चाहते हैं तो जो पूसा की संकर किस्में हैं जिनमें पूसा हाइब्रिड एक है, पूसा हाइब्रिड दो है, चार, आठ, ये किस्में हैं। इसके अलावा हमारे संस्थान ने एक अभी नई किस्म विकसित की है पूसा टोमेटो हाइब्रिड छः, तो वो पूसा जो टमाटर हाइब्रिड संकर छः उसका भी आप चयन कर सकते हैं। और इसके अलावा आप अपने जो महाराष्ट्र की जो भी नज़दीकी कृषि विश्वविद्यालय है वहाँ से बहुत सारी टमाटर की किस्में विकसित की है, वहाँ से भी आप संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि वो विशेषकर आपके एक महाराष्ट्र उसी क्षेत्र के लिए विकसित की गई है। तो टमाटर की बहुत सारी किस्में विकसित की गई है। आप जो हमारे भारतीय जो बागवानी अनुसंधान संस्थान है बेंगलोर में, वहाँ से भी आप ले सकते हैं, जिसमें अर्का रक्षक एक अच्छी किस्म है, उसका आप चयन कर सकते हैं। अर्का अभिजीत है, बहुत सारी किस्में हैं टमाटर की। और कुछ जो प्राइवेट सेक्टर से भी निकली हुई किस्में हैं जो महाराष्ट्र जो उनके लिए रिकमेंडेड है, तो वहाँ से भी आप बहुत किस्में ले सकते हैं और उनका चयन आप बुआई के लिए कर सकते हैं।
जी डॉक्टर गोगराज, अब क्योंकि बात हो रही है किस्मों की तो आपसे मैं ये भी जानना चाहूँगी कि मिर्च और बैंगन की अच्छी किस्में भी जो है वो आप हमारे किसानों के साथ साझा करें।
जी देखिए, अगर हम बैंगन की बात करें तो बैंगन में बहुत सारी किस्में उपलब्ध हैं। बैंगन में क्या आप देखते हैं कि जो फल होता है, बहुत सारी ऐसी किस्में हैं जो कि गोल वाली है, कुछ अंडाकार है, कुछ आपको लंबे बैंगन वाली किस्में मिलती है। तो बैंगन की बहुत सारी किस्में हैं और उनका जो रंग होता है वो भी अलग होता है। किसी आपको गुलाबी रंग की है, कुछ आपको काले रंग की है, कुछ आपको बहुत डार्क पर्पल जिनको हम बोलते हैं वो है। तो जो ये किस्में हैं, हमारी पूसा संस्था ने बहुत अच्छी किस्में विकसित की है, जिनमें पूसा श्यामला एक अच्छी किस्म है, इसके अलावा पूसा उत्तम है, और इसके अलावा जो संकर किस्में भी विकसित की है जिनमें पूसा संकर पाँच है, पूसा संकर छः है, पूसा संकर नौ है। और इसके अलावा अगर आप सामान्य जो किस्में लगाना चाहते हैं तो पूसा बिंदु है, पूसा पर्पल लॉन्ग है, पूसा पर्पल क्लस्टर है, इन किस्मों का भी आप चयन कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर मिर्च की खेती करना चाहते हैं तो मिर्च में हमारे पूसा ज्वाला है, पूसा सदाबहार है, और कुछ ऐसी किस्में हैं जो हमारे संस्थान ने अभी विकसित की है, वो अभी उनका अभी सीड बन नहीं पा रहा है, तो आगे आने वाले समय में वो किस्में भी उपलब्ध होगी, जो कि मरोड़िया जो आजकल बरसात के मौसम में जो लीप कर जिसको बोलते हैं कि पत्तियाँ सिकुड़ जाती है, मुरझा जाती है, उससे रोग प्रतिरोधी किस्में भी हमारा संस्थान विकसित कर रहा है, तो वो किस्मों को भी आप, आप भविष्य में चयन कर सकते हैं।
जी बिल्कुल। हमारे अगले जो दर्शक हैं वो मौजूद हैं फ़ोन लाइन पर, रामू पटेल जी। आइए उनका कार्यक्रम में स्वागत करते हैं और उनका सवाल पूछते हैं। हेलो
हाँ।
रामू जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। अपना सवाल पूछिए, क्या जानना चाहते हैं?
मक्का है वो पीली पड़ रही है, पानी गिर रहा है, सो मक्का लगाए हैं।
ठीक है, आपने मध्य प्रदेश के दमोह से हमें फ़ोन किया है। ठीक है, बिल्कुल।
मक्का
डॉक्टर लाल क्या बताएंगे आप इसके बारे
नहीं, क्या बोल रहे हैं, मक्का में पानी गिर रहा है ना?
में? जी, पीली पड़ रही है मक्का।
अच्छा, पीली पड़ रही है। अच्छा अच्छा, देखो जो अभी जो मौसम था इस वजह इस साल जो काफ़ी जगह देरी से बारिश आई है और कुछ जगह ज़्यादा बारिश आती है, तो हमने पहले ही बताया कि जैसे रिपोर्ट में भी बताया गया कि मक्का इस खरीफ के मौसम में अगर हम मेड़ बना के लगाते हैं तो इससे बहुत सारे फ़ायदे हैं। जो मैं प्रमुख फ़ायदे ये बताऊंगा कि अगर बारिश ज़्यादा होती है तो भी वो पानी जो नाली होती है उसके अंदर संचित रह जाता है। अगर बारिश कम होती है तो भी उसके अंदर नाली में जो संचित पानी है वो उसकी पौधे की बढ़वार के लिए फ़ायदा करता है। जब पौधे छोटे रहते हैं तो जब पानी ज़्यादा रहता है, मिट्टी में जमी ज़्यादा रहती है, तो उससे क्या होता है, पौधे पीले पड़ने लगते हैं, तो उस वाली समस्या से भी निजात होता है। तो अभी आप ये करें, अगर आप चाहें तो 500 मिली लीटर जो आपका नैनो यूरिया है उसका छिड़काव कर सकते हैं एक 200 लीटर पानी में मिलाकर, तो आपकी फसल को तुरंत एक बूस्टअप मिल जाएगा। और इसके अलावा भी अगर आप नैनो यूरिया नहीं है तो आप 2% नॉर्मल यूरिया का भी छिड़काव कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा मॉइस्चर होते समय क्या होता है कि आपको ये जो परनी छिड़काव करते हैं, पत्तियों पे जो छिड़काव करते हैं, वो आपको ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो इसमें जो मक्का के अंदर जो कीड़ा लगता है, फॉल आर्मी वर्म, फौजी कीड़ा जिसको कहते हैं, वो फौजी कीड़ा अभी हाल ही के 2-4 साल में मक्का के अंदर आया है। तो उसमें जो दवाई होती है, कभी-कभी उस दवाई के साथ मिला के भी आप आ, इसको जो पर्णी छिड़काव मैं कह रहा हूँ उसका कर सकते हैं। और जब भी आपके यहाँ जल निकास की व्यवस्था आए, मतलब ऐसे लगे कि हाँ अब थोड़ा सा पानी चला गया है, तो उस समय आप शाम के समय आप खरप उसके यूरिया दे सकते हैं। एक बैग नीम कोटेड यूरिया है उसका आप दें तो आपकी फसल वापस एकदम बहुत बढ़िया सुडौल और अच्छी अच्छी हो जाएगी।
जी बिल्कुल। यहाँ पर डॉक्टर गोगराज व्हाट्सएप के ज़रिए हमारे पास आपके लिए भी जो है वो दो प्रश्न आए हैं। पहला प्रश्न भेजा है रविंद्र वर्मा जी ने मध्य प्रदेश से, और वो ये कहते हैं कि उनकी मिर्च की फसल की पत्तियां जो है वो ऊपर की तरफ से मुड़ रही हैं, तो कौन सी दवा का जो है वो स्प्रे कर सकते हैं?
जी देखिए, जो ये समस्या है ये टमाटर और मिर्च दोनों में आती है। अभी अगर अर्ली जो हम फसल लगा देते हैं टमाटर की और मिर्च की, तो इसमें जो इनकी पत्तियां हैं सिकुड़ कर मुड़ जाती है ऊपर की तरफ और छोटी हो जाती है और पौधा पूरा बोना हो जाता है और उसमें फूल नहीं आते हैं। तो ये समस्या मिर्च में और टमाटर दोनों में होती है। तो इसके नियंत्रण के लिए सबसे पहले तो यह है कि इस प्रकार के अगर पौधे आपके खेत में अगर बहुत कम हैं तो उनको खेत से तुरंत निकाल कर नष्ट कर दें या कहीं दबाकर गड्ढे में उनको दबा दें।
और अगर बहुत ज़्यादा खेत में अगर इसका प्रकोप हो चुका है तो आप बहुत सारे कीटनाशक हैं जिनमें इमिडाक्लोप्रिड एक नाम की दवा है, उसका लगभग एक एम एल दवा का प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर उसका छिड़काव जरूर करें और ये छिड़काव लगभग पाँच से छः दिन के बाद में दोबारा करें अगर इस प्रकार के लक्षण फिर भी अगर फसल में दिखाई देते हैं तो। क्योंकि ये क्या होता है कि जो सफ़ेद मक्खी होती है उसके द्वारा ये बीमारी फैलती है। ये एक वायरस जनित बीमारी है, अगर एक पौधे में आ जाती है तो फिर दूसरे पौधे, एक पौधे पर अगर वो सफ़ेद मक्खी बैठती है फिर वो दूसरे पौधे पर जाती है तो उस पौधे में भी वो फैल जाती है, तो धीरे-धीरे ये फैलती रहती है। तो हमें सफ़ेद मक्खी को नियंत्रित करना होता है, तो इसके लिए जो दवा है इमिडाक्लोप्रिड ये अच्छी दवा है और इससे आपको बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा।
जी बिल्कुल, और इसी के साथ हमारे कार्यक्रम में वक्त हो चला है एक और छोटे से ब्रेक का। जल्द लौटेंगे वापस और बातचीत को बढ़ाएंगे आगे। कहीं मत जाइए, देखते रहिए दूरदर्शन के साथ।
DD Kisan ने कर ली है तैयारी, यहां मिलेगी पशुपालन की हर एक जानकारी।
घर आंगन से लेकर व्यवसायिक फार्म तक, मुर्गी पालन से लेकर रेगिस्तान के जहाज तक,
बीमारियों से पशुपालक बिल्कुल ना हो परेशान।
विशेषज्ञ करेंगे आपकी समस्या का समाधान।
देखिए अपना पशु चिकित्सक हर रविवार शाम साढ़े छह बजे दूरदर्शन किसान पर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे लाइव फोन कार्यक्रम hello Kisan में, जहां आज हम बात कर रहे हैं खरीफ मक्का की खेती के बारे में और साथ ही ये भी जानकारी हासिल कर रहे हैं कि किस तरीके से टमाटर, मिर्च और बैंगन की खेती आप आसानी से कर सकते हैं। हमारे अगले कॉलर करम सिंह जी सीहोर मध्य प्रदेश से मौजूद है फोन लाइन पर, उनका सवाल लेते हैं। हेलो
हेलो
जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है करम सिंह जी, अपना सवाल पूछिए, क्या जानना चाहेंगे आप?
हेलो
सवाल पूछिए करण जी, क्या जानना चाहेंगे?
जी, हम ये जानना चाह रहे थे अभी सर्दी के लिए टमाटर की रोपाई कब तक की जाती है?
ठीक है, बिल्कुल। डॉक्टर गोगराज क्या बताएंगे?
जी, अगर आप अभी टमाटर की रोपाई अगर आपने नर्सरी तैयार कर ली है तो आप रोपाई कर सकते हैं, और अगर आपने अभी टमाटर की खेती करनी है तो अभी भी समय है कि आप पौधशाला में पौध तैयार करें। पहले इसकी पौध तैयार करने के लगभग 25 से 30 दिन बाद में, लगभग एक महीने बाद में उसकी खेत में रोपाई करें। तो अभी इसका उचित समय है टमाटर की पौध तैयारी करने का और पौध को मुख्य खेत में रोपाई करने का, दोनों का।
जी बिल्कुल।
जी।
और इसी के साथ डॉक्टर लाल आपके लिए भी हमारे पास एक प्रश्न आया व्हाट्सएप के ज़रिए, और वो कहते हैं कि ये आया है मध्य प्रदेश से सरदार मेहता जी का। वो कहते हैं कि मक्का में एक बार दवाई छिटकाने के बाद दोबारा इल्ली नहीं आनी चाहिए या ना आए, उसके लिए कौन सी दवा का इस्तेमाल किया जा सकता है?
देखिए, ये प्रश्न काफ़ी अहम है और मैं ये बताना चाहता हूँ जो मक्का में जो ये नया कीड़ा है, जो फौजी कीड़ा है, वो कीड़ा किसान भाई कभी-कभी हम ये सोचते हैं कि इस कीड़े को अगर हमारे खेत से बिल्कुल एकदम नष्ट हो गया तो ये बाकी में नहीं आएगा। तो क्या होता है कि जितनी दवाइयाँ हम छिड़कते हैं, जिसमें आपका क्लोरेंट्राइनिप्रोल है, इमामेक्टिन बेंजोइट है, और तो ये इनका जो असर है वो आपका 10 से 12 दिन रहता है। सबसे ज़्यादा असर रहने वाली और सबसे सेफ दवाई है वो स्पिनोटेरम है। तो क्लोरेंट्राइनिप्रोल और इमामेक्टिन बेंजोइट का 0.5 ml प्रति लीटर पानी में छिड़काव करके करना होता है। और सबसे जो महत्वपूर्ण बात इसमें यह है कि ये कीड़ा दिन के अंदर आपका जो पौधे का केंद्रीय भाग है उसमें छुपा रहता है और रात में ये निकल के खाता है। तो हमें क्या करना है, शाम के समय जाके और पौधे का जो बीच वाला भाग है वहाँ पे छिड़काव करना है, तो उससे आपका नियंत्रण 2-4 दिन और ज़्यादा रहेगा। पहली बात तो ये। दूसरी बात यह है कि जो आपका इसको बढ़ाना है तो इसमें क्या है कि कम से कम हमें छिड़काव करना है। मैं किसान भाई ने अगर किसी ने बीज उपचार अभी करके, वैसे तो सबका आता है, बीज उपचार के लिए आप सायनट्राइनिप्रोल सायनट्राइनिप्रोल प्लस थायमिथोक्सोम का 5 से 6 मिलीलीटर प्रति किलोग्राम बीज से अगर उपचारित करते हैं तो 15 से 20 दिन तक ये इल्ली नहीं आती है। उसके बाद आप खेत में पास में जाके देखें, जब सफ़ेद सफ़ेद इसमें धागे वो निशान पड़ रहे हैं तब आप जाके दवाई छिड़कें, उससे पहले नहीं छिड़के। और जब 15 से 20 दिन के बीच में एक बार हमने दवाई छिड़क ली तो 10 दिन बाद फिर जाके देखना है, अगर फिर आई तो छिड़कनी। और जब छिड़कनी है जब 20% से ज़्यादा पौधे हमारे ग्रसित हैं। ज़्यादा अगर छिड़काव करते हैं तो इल्ली के आने के ज़्यादा चांस रहते हैं, क्योंकि हमने ये देखा है जब ये 2020 में दिल्ली आई थी तो उसको खाने वाले जो कीड़े थे वो 30 से 35% थे, दूसरे साल वो 50-60 हो गए और अब भी 90% से ज़्यादा वो कीड़े इसको खाते हैं। तो आप जो दूसरे कीड़े इसको खाने वाले हैं उनको नष्ट करने के लिए हम लोग दवाई छिड़कते हैं। तो दवाई छिड़कने का सीधा तरीका यह है कि बीज के केंद्र भाग में जाएं, बाकी पत्तियों पे नहीं जाएं।
जी।
पहली बात, इस बात का सारे किसान भाई ध्यान रखें। और अगर पहली छिड़काव अगर आपने इमामेक्टिन बेंजोइट का किया है तो दूसरा छिड़काव आप स्पिनोटेरम का करें ताकि आपकी इल्लियाँ कम होगी।
जी।
और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ये इल्ली बारिश के साथ या मौसम के साथ उड़ के आती है। इसका जो तितली है वो आपका 200 से 400 या 500 किलोमीटर तक उड़ सकती है।
जी।
तो कभी ऐसा नहीं सोचना है कि इस इल्ली से हम मुक्ति पालेंगे, ये इल्ली यहीं रहेगी।
ठीक।
आप कम छिड़काव करेंगे, बारिश से ज़्यादा हो रही है तो आपको छिड़काव नहीं करना है, अपना आप ही मर जाती है इल्ली।
जी। जी बिल्कुल। और इसी के साथ हमारे अगले कॉलर भी जो है वो फोन लाइन पर मौजूद है, आइए उनका सवाल लेते हैं। हेलो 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 जी, हमारा जो संपर्क है वो हमारे दर्शक के साथ इस वक्त टूट गया है, लेकिन अगर आपके मन में भी कोई प्रश्न है तो आप हमें तुरंत फ़ोन कर सकते हैं। मक्का से संबंधित या टमाटर, मिर्च और बैंगन के संबंध में अगर आपके मन में कोई भी शंका है, आप कुछ भी जानना चाहते हैं तो आप हमें या तो तुरंत फ़ोन कीजिए या फिर व्हाट्सएप के जरिए भी अपना प्रश्न हम तक पहुंचा सकते हैं। डॉक्टर गोगरा जी, आपके लिए सौमिक मंडल जी ने मध्य पश्चिम बंगाल से जो है अपना प्रश्न भेजा है और वो ये पूछना चाहते हैं कि मिर्च की फसल में नैनो यूरिया व नैनो डीएपी का इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है?
जी देखिए, जो नैनो यूरिया की हम बात करते हैं तो इन दोनों फसलों में हम प्रयोग कर सकते हैं। इसके कुछ लाभ भी हैं कि आप अगर खरपत जो ये उर्वरक है अगर आप नहीं दे पा रहे हैं सही समय पे, आपने पहले फसल जो बुआ खेत की तैयारी करते हैं उस समय अगर आपने नहीं दिए तो आप इनको जो फोलियर है स्प्रे करके भी आप इनका प्रयोग खड़ी फसल में भी कर सकते हैं, जिससे कि क्या होगा कि आपकी अगर फसल की जो वृद्धि है वो कम हो रही है तो उससे कि आपकी फसलों की वृद्धि अधिक होगी, और अगर पौधा अगर वृद्धि अच्छी होगी तो उसमें फूल भी अच्छे आएंगे, फल भी अच्छे बनेंगे, फल की जो क्वालिटी है वो भी अच्छी होगी। तो आप निश्चित तौर पर दोनों जो ये फसलें हैं इनमें इनका उर्वरक डीएपी जो नैनो डीएपी है और जो नैनो यूरिया है इनका प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन एक सही मात्रा में करें और सही समय पर करें। जैसे फसल बढ़वार की तरफ होती है उस समय करना चाहिए एक तो, और एक जब फल हैं वो जो हम तुड़ाई करें, जो तुड़ाई के तुरंत बाद में करना चाहिए, जिससे कि उसका सीधा जो असर है वो हमारे फलों में ना आए। मिर्ची की जो हम तुड़ाई करते हैं पहले या दूसरी तुड़ाई करें उसके बाद में करना चाहिए, ताकि अगली तुड़ाई में हमें उसकी उपज अच्छे से ले सकें और अच्छे से उपज बढ़ सकें। और अगर हम बात करते हैं नैनो यूरिया की, तो यूरिया में इसमें नाइट्रोजन की मात्रा अधिक होती है, वो कि फसलों की बढ़वार के लिए अच्छी रहती है। और अगर नैनो डीएपी की बात करते हैं तो उसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस दोनों की मात्रा अच्छी होती है, तो उसमें क्या होता है कि जड़ों का विकास भी आपका अच्छा होगा। जड़ों का विकास अगर अच्छा होगा तो वृद्धि अच्छी होगी और फलन अच्छा होगा। और तो जो मिर्च में जो फूल के झड़ने की एक समस्या होती है तो वो भी एक समस्या हद तक कम हो जाती है।
जी बिल्कुल। वहीं डॉक्टर गोगराज, अक्सर जो हमारे किसान हैं उनके मन में ये भी प्रश्न रहता है कि जो ये हमारी बैंगन, टमाटर और मिर्च की जो बीज हैं वो कहाँ से अच्छे प्राप्त किए जा सकते हैं, क्योंकि जब बीज अच्छा होगा तो जाहिर सी बात है कि हमारे किसान को फसल भी अच्छी मिलेगी।
जी। जी।
तो अच्छा बीज कहाँ से जो है वो प्राप्त कर सकते हैं, क्या बताएंगे?
जी जी देखिए, इन तीनों फसलों का जो क्षेत्र है भारत में बहुत अधिक है, क्योंकि तीनों मुख्य फसलें हैं और तीन सीजन में ये लगाई जाती है और अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग समय पर लगाई जाती है। तो जो इसका जो बीज है वो हमारे भारतीय जो कृषि अनुसंधान संस्थान है जो पूसा के नाम से प्रसिद्ध है, वहाँ से आप ले सकते हैं। उनमें जो हमारा शाकीय विज्ञान संभाग है वहाँ पर जो सीड सेल काउंटर है वहाँ से ले सकते हैं। इसके अलावा जो हमारा बीज उत्पादन इकाई है वहाँ से भी किसान भाई इसका बीज खरीद सकते हैं। और इसके अलावा जो भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान है बनारस में, जो वाराणसी में एक हमारा बड़ा संस्थान है जो सब्जियों पे काम कर रहा है, इन तीनों फसलों में अच्छा वहाँ पर काम हुआ है। बहुत सारी नई नई किस्में विकसित हुई है जो कि विषाणु जनित जो बीमारी है उससे की रोगरोधी किस्में हैं, उनका बीज भी उपलब्ध रहता है। तो आप भारतीय जो सब्जी अनुसंधान संस्थान वाराणसी वहाँ से बीज खरीद सकते हैं अगर कोई किसान भाई उत्तर प्रदेश में इन फसलों की खेती करने का इच्छुक है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि दक्षिणी भारत में, तो हमारा जो भारतीय जो उद्यान विज्ञान का एक बड़ा अनुसंधान संस्थान है हैसरगट्टा, जो बेंगलोर में स्थित है, वहाँ से भी आप इन तीनों फसलों की बहुत सारी उन्नत किस्में विकसित की गई है, वहाँ से भी ले सकते हैं। जहाँ बैक्टीरियल विल्ट की एक मुख्य समस्या आती है जो टमाटर और मिर्च में अधिक होती है, तो उन के रोगरोधी किस्में भी बेंगलोर में जो हेसरगट्टा में हमारा संस्थान है वहाँ से भी आप इनका बीज ले सकते हैं। इसके अलावा जो कृषि विश्वविद्यालय है वहाँ से, या जो राष्ट्रीय बीज निगम है नई दिल्ली में, या जो राज्यों के राज्य जो बीज निगम है राज्य बीज निगम, वहाँ से भी टमाटर, बैंगन और मिर्च की जो उन्नत किस्में हैं उन उनका बीज उत्पादन किया जाता है, वहाँ से भी आप बीज ले सकते हैं। तो बहुत सारी ऐसी जो सरकारी संस्थान है जहाँ से आप सस्ता बीज किसान भाई खरीद सकते हैं। जो ओपी वेराइटी जो होती है या जो संकर किस्में होती है, किसी भी अगर वो इच्छुक है किस्म लगाने का तो उनका बीज आसानी से उपलब्ध हो जाता है। इसके अलावा अगर आसपास में आपको बीज आसानी से और सस्ता मिल रहा है तो जो रजिस्टर्ड जो प्राइवेट दुकानें होती है उनसे भी आप बीज खरीद सकते हैं। लेकिन ये ज़रूर देख लें कि आप अगर बाहर से बीज खरीद रहे हैं कि जो बीज अधिनियम उन्नीस सौ छियासठ के अनुसार उस पर जो आ, आ, उसकी जो आ, बीज अंकुरण है कितना प्रतिशत है उसमें, और उसकी जो प्योरिटी कितनी है, ये सब आप ज़रूर जांच लें बीज खरीदने से पहले कि उसमें बीज का उपचार किया हुआ है या नहीं है, या आपको बीज का उपचार करना पड़ेगा। तो ये सब बातों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा और इन संस्थानों से आप आसानी से बीज खरीद ले सकते हैं।
जी बिल्कुल, हमारे अगले कॉलर जीत राम जी मौजूद हैं झाला झालावाड़ राजस्थान से इस वक्त हमारे साथ। आइए उनका सवाल है। हेलो
तो
जीत राम जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। सवाल पूछिए, क्या जानना चाहेंगे?
हमारी मक्का की फसल में इल्ली की समस्या बहुत है।
ठीक है,
हम्म, कौन सी दवाई का इस्तेमाल कर सकते हैं?
तो ये कब से जो ये समस्या आप देख रहे हैं अपने खेत में?
जी।
ये दस पंद्रह दिन से इल्ली का प्रकोप हुआ है।
ठीक है, बिल्कुल। तो डॉक्टर लाल क्या बताएंगे?
जी हाँ जीतराम जी, ऐसा है कि बाकी सब किसान भाइयों को बताना है कि भाई इसमें जब खेत में आपकी 10 से 15 दिन के बाद आपको खेत में निगरानी करना शुरू कर देनी है और जब आपके पौधे 10 परसेंट से ज़्यादा इन्फेस्टेड होते हैं तो आप एक बार नीम कर्नल सीड एक्सट्रैक्ट जो आता है 1500 ppm का, उसे 5 मिलीलीटर प्रति लीटर पानी के हिसाब से आप छिड़काव कर दें। यहाँ तो क्या होता है कि जो पौधे में इल्ली लगने वाली है, छोटी छोटी इल्ली, वो भी मर जाती है और पौधे में इल्ली के अंडे भी नहीं आते हैं। इसके अलावा आप ट्राइकोग्रामा जो कार्ड है उनका यूज़ कर सकते हैं। फिरामोन ट्रैप्स आते हैं, इसके अलग से फिरामोन ट्रैप आते हैं, उनका भी लगा सकते हैं, जिसमें क्या होता है जितने भी नर पतंगे हैं उनको एक साथ इकट्ठे हो जाएंगे और उनको अपन मास किलिंग कर सकते हैं। साथ ही साथ में जो आ, आपकी आ, जो इसमें जो बीटी फॉर्मूलेशन का जो आता है वो दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। और बाकी काफ़ी ऐसी चीज़ें देखिए जो मैंने अभी जैसे जिक्र कर रहा था पिछले प्रश्न में कि इसमें कम से कम 50 से 60 ऐसी जातीय प्रजातियां हैं जो इस कीड़े को खाती है। तो हमें क्या करना है, शाम के समय अगर ये सब चीज़ों से नहीं हो रहा तो शाम के समय हमें दवाइयों का छिड़काव कर सकते हैं। दवाइयों के छिड़काव करने में जीतराम जी सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि छिड़काव कैसे करना है वो उसका ध्यान रखना है। हम कोई एक जो से आ, बाकी फसलों में कीड़े मारने की दवाई छिड़कते हैं वैसे नहीं करना है। इसमें जब पौधे में छिड़काव करना है तो नोजल को थोड़ा ढीला करके जो बीच वाला पौधा का भाग होता है जिसे हम गोब कहते हैं, वर्ल कहते हैं, गोब कहते हैं, उसके अंदर केंद्रित करके उसके अंदर दवाई डालनी है। और जो दवाइयाँ हैं वो मैं बता देता हूँ, दो तीन के नाम बता रहा हूँ उनको। जैसे पहली बार आपका छिड़क कीड़ा आया है तो आप 10 दिन तक उसका या 15 दिन तक उसका असर रहता है, तो उस समय आप इमामेक्टिन बेंजोइट जो 0.5 ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से, क्लोरेंट्राइनिप्रोल भी 0.5 ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से, या स्पिनोटेरम जो 0.4 ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से डालते हैं, ग्राम या मिलीलीटर। तो जो 0.5 या 0.4 हमें डालना है तो इन क्लोरेंट्राइनिप्रोल, स्पिनोटेरम और इमामेक्टिन बेंजोइट इनको रोटेशन करना है। एक बार अगर आपने इमामेक्टिन बेंजोइट छिड़की है तो दूसरी बार आपको स्पिनोटेरम छिड़कना है। तो 10 दिन बाद एक बार फिर देखना होता है कि इसमें वापस आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर बारिशें अच्छी होती है तो ये कीड़ा कम आता है, क्योंकि इससे गोब के अंदर पानी भर जाता है और ये कीड़ा मर जाता है या फिर इसको सफोकेशन हो जाता है। अगर बारिशें कम हो रही तो किसान भाई इसके ऊपर ज़्यादा ध्यान दें, इस कीड़े के प्रकोप से ज़्यादा नुकसान हो सकता है। जो शुरू के 40 दिन तक इसका अच्छा ख्याल रखना होता है।
जी बिल्कुल। हमारे अगले कॉलर जीत नारायण दुबे जी हमारे साथ इस वक्त फोन लाइन पर मौजूद हैं अंबेडकर नगर से, लेकिन इसी के साथ हमारे कार्यक्रम में यहाँ पर वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। तो जीत राम जी, ब्रेक के बाद आपका प्रश्न हम अपने कार्यक्रम में ज़रूर शामिल करेंगे, तो आप लोग कहीं मत जाइए, देखते रहिए हमारा लाइव फोन कार्यक्रम हैलो किसान।
जब तपती है धरती, सूरज उगलता है आग, ठंड में जब सर्दी जमा देती सबके हाड़, सब छुप जाते अपने अपने घरों में, तब बाहर निकलता सिर्फ एक इंसान, भरने के लिए हम सबका पेट, खून को पसीने की तरह देता बहा, थक जाता, झुलस जाता, हो जाता बीमार, तब उसकी सेहत का ध्यान रखता सिर्फ DD Kisan. देखिए स्वस्थ किसान शनिवार शाम छह बजे लाइव सिर्फ Doordarshan Kisan Channel पर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे लाइव फोन कार्यक्रम Hello Kisan में। आइए जो हमारे दर्शक इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं, जीतनाम अरजीत राम नारायण जी, अंबेडकर नगर उत्तर प्रदेश से, उनका सवाल जो है वो कार्यक्रम में शामिल करते हैं। हेलो,
हाँ,
आपका बहुत बहुत स्वागत है जीत राम जी हमारे कार्यक्रम में, अपना सवाल पूछिए, क्या जानना चाहेंगे?
टमाटर का पौधा लगाना है, किस समय कौन वैरायटी अच्छी रहेगी?
ठीक है, बिल्कुल। डॉक्टर गोगराज क्या बताएंगे?
जी देखिए, आप टमाटर की खेती करना चाहते हैं तो अभी आप इसकी पौध तैयार कर सकते हैं। ये सही समय है पौध तैयार करने का। और अभी अगर पौध तैयार करेंगे तो आपको लगभग 20 से 25 दिन में पौध तैयार होगी। उसके बाद में आप मुख्य खेत में इसकी रोपाई कर सकेंगे। अगर आप बात कर रहे हैं कि कौन कौन सी किस्में हैं, तो हमारे पूसा संस्थान में भी बहुत सारी किस्में हैं जिनका आप चयन कर सकते हैं। अगर आप सामान्य सामान्य जो किस्में लेना चाहते हैं तो उसमें पूसा रूबी लगा सकते हैं। इसके अलावा पूसा 120 है, वो भी आप इसके खेती के लिए ले सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारी संकर किस्में हैं जो हमारे संस्थान ने विकसित की है, जिनमें पूसा संकर वन है, पूसा संकर चार है, आठ है, और अभी एक नई किस्म विकसित की है पूसा टमाटर हाइब्रिड छः के नाम से, वो भी ले सकते हैं। और आप एक हमारा संस्थान है आई सी ए आर का, भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान वाराणसी में, उत्तर प्रदेश में ही है, वहाँ से भी आप टमाटर की बहुत सारी किस्में विकसित की है, जिसमें काशी अमन एक किस्म है जो अभी बरसात में जो मरोड़िया रोग आता है, जिसमें पत्तियां सिकुड़ जाती है और पौधा मुरझा जाता है, फूल भी नहीं आते हैं, तो उससे रोग रोधी किस्म है, वो अच्छा उत्पादन देगी। तो आप बनारस में उस किस्म का बीज ले सकते हैं, काशी अमन।
और इसके अलावा हमारे संस्थान में से बहुत सारी किस्में विकसित की है। आईसीआर से अर्का अभिजीत है, अर्का आलोक है, वो बेंगलोर से आप उसका बीज ले सकते हैं। तो बहुत सारी किस्में हैं जिनकी आप खेती कर सकते हैं।
बिल्कुल, और इसी के साथ यहाँ पर डॉक्टर लाल, हम मक्का के संबंध में जो है वो तमाम जानकारियाँ हाल फिलहाल जो है वो हासिल कर सकते हैं। हमने तमाम बिंदुओं को जो है वो छुआ है, लेकिन हमारे कई किसान ऐसे भी हैं जो कि बेबी कॉर्न भी अपने जो बाज़ार में है जिसकी बिकवाली करते हैं, तो बेबी कॉर्न के बारे में आप क्या जानकारी देना चाहेंगे, क्योंकि वो एक अवस्था है मक्का की, तो कब उसकी तुड़ाई करें, कैसे उसकी बिकवाली करें, कहाँ अच्छा बाज़ार जो है वो इसका प्राप्त हो सकता है, क्योंकि शहरों में इसका काफ़ी चलन है, बड़े रेस्टोरेंट्स में भी इसकी मांग काफ़ी है।
जी जी बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल सारी जगह हैं और काफ़ी किसान भाई भी कहीं कहीं जगह हमें लगता है हम जहाँ भी जाते हैं किसानों में जागरूकता करते हैं तो इसको खाते हैं। तो बेबी कॉर्न में ये है कि बेबी कॉर्न एक सब्जी है, जैसे हम बाकी तीन सब्जियों की बात कर रहे हैं, बेबी कॉर्न एक सब्जी है और आप सही कह रहे हैं मक्का की एक अवस्था है। तो आपका जो पौधे का नीचे वाला भुट्टा आता है उसको आपको दो से तीन दिन में आपको तोड़ना है। तो उससे क्या होगा कि जो आपका अंदर जो गुल्ले निकालते हैं, जो बेबी कॉर्न जैसे आपको दिख रही है स्क्रीन के ऊपर, तो वो आपकी दूसरी भी भुट्टा आएगा, तीसरा भी आएगा उसी पौधे में और चौथा भी आएगा। लेकिन आ, इसके लिए कुछ किस्में ऐसी होती है जिसके अंदर ऊपर वाली होती है जो नर मंजरी वो बंदी हो, बंदी होती है, जिसके अंदर शिशु करके एक मक्का है और आपकी पंजाब बेबी कॉर्न वन है। और जिन किस्मों के अंदर आपके अंदर नर मंजरी निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर बाकी में आप नर मंजरी निकाल सकते हैं। अगर किसान भाई अपने घर पे खाना चाहते हैं, क्योंकि इसमें कैल्शियम और फास्फोरस की मात्रा बाकी सारी सब्जियों से ज़्यादा होती है, तो इनको आप ज़्यादा समय तक आप कर सकते हैं। और आप क्या करना है कि आपको कुछ क्षेत्रफल के अंदर नर मंजरी निकाल देनी है और जो आपका भुट्टा होगा वो भुट्टा आप खाने के लिए तोड़ सकते हैं दो से तीन दिन में जब भी आएगा। तो एक पौधे से आप तीन से चार बार तुड़ाई कर सकते हैं। रही बात यह है कि कहाँ पे इसका ज़्यादा मार्केट है, इसके हब पहले अब बात करें तो दिल्ली के पास ही था, लेकिन अब बंगाल में भी डेवलप हो गया है और पुणे में भी डेवलप हो गया और बेंगलोर के पास भी डेवलप हो रहा है। तो आ, कुछ किसान भाई अगर इसकी जैसे आप तीन से चार दिन अच्छी कीपिंग क्वालिटी रहती है, आप इसको खेती करके इसको एक्सपोर्ट में भी कर सकते हैं और इसका प्रसंस्करण भी कर सकते हैं। तो मार्केट जो डेवलप हो रहा है, आप सही कह रहे हैं, जहाँ पे पिज़्ज़ा और आपकी मिक्स वेजिटेबल का है, सूप में भी इसका काम में होता है, बाकी इसका आप हलवा भी बना सकते हैं, खीर भी बना सकते हैं। तमाम तरह की हमारे संस्थान की अगर वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको मिलेगा कि तीस से चालीस तरह के ऐसे पकवान हैं जो इसको बना सकते हैं, क्योंकि ये ज़्यादा हेल्दी है, इसमें कम दवाइयों का उपयोग होता है और दवाई अगर छिड़क भी दी तो पौधे के भुट्टा जो आपका काफ़ी पत्तियों में घिरा रहता है, तो ये काफ़ी स्वास्थ्यवर्धक है। और अपने देश में आप ज्योत्सना जी अभी आठ से दस क्विंटल बेबी कॉर्न लगभग निर्यात होता है प्रतिदिन, तो वो चीज़ भी काफ़ी अच्छी संभावना है। तो आप जो इसकी किस्में हैं उसमें आपकी आ, I M H पंद्रह बत्तीस है, पंद्रह उनतालीस है और उसके बाद में शीशू है और V L baby corn one, V L baby corn दो हैं। और इसके अलावा अगर आप चाहें तो मार्केट से भी कुछ किस्में हैं जिनके अच्छे संकर बीज उपलब्ध हैं, उनको लेके आप इसकी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। सबसे अच्छी बात ये होती है कि जब आप इसका फसल लेते हैं ना, इस मौसम में वो साठ से पैंसठ या सत्तर दिन में वो फसल ख़त्म ख़त्म हो जाती है। जहाँ पे अभी क्या हो रहा है, कभी कभी जगह किसान भाई बुआई नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि बारिशें ज़्यादा हो रही है। तो अगर आपको कम समय में फसल लेनी है तो एक अच्छी फसल है, इसके साथ साथ आपको पशुओं को चारा भी अच्छा मिल जाएगा, फसल भी आपकी जल्दी आ जाएगी, पशु चारा भी अच्छा मिल जाएगा और धीरे धीरे अगर मार्केट डेवलप होगा तो आप एक अच्छा गांव बना सकते हैं।
हम्म।
जो बेबीकॉर्न के जहाँ पे भी खेती हो रही है वहाँ बेबीकॉर्न के गांव बन गए।
जी जी बिल्कुल। और इसी के साथ डॉक्टर गोगराज, आपके साथ मेरा प्रश्न ये है कि अब जब हमारी जो नर्सरी है वो हमारे खेतों में जब किसान लगा देंगे, उसकी बुआई कर देंगे, तो पोषक तत्व प्रबंधन जो है वो कैसे करें, साथ ही साथ खरपतवार नियंत्रण किस प्रकार से किया जा सकता है हमारी फसलों की, जिसमें बढ़वार में जो है वो दिक्कत ना आए।
जी देखिए जी देखिए आप अगर पोषक तत्वों की बात करते हैं कि उनका प्रबंधन कैसे करें, तो पोषक तत्व हैं वो खेत की तैयारी जब हम करते हैं तभी खेत में डाले जाते हैं। बहुत सारे ऐसे पोषक तत्व हैं जिनमें हम अगर नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास, ये तीन प्रमुख पोषक तत्व होते हैं, जिनमें टमाटर, बैंगन और मिर्च की जो खेती होती है उनके लिए सामान्यतः 100 से 120 किलोग्राम नाइट्रोजन की आवश्यकता पड़ती है। और फास्फोरस की जो मात्रा है वो लगभग 80 से 100 किलोग्राम और पोटास की भी मात्रा लगभग 80 से 100 किलोग्राम चाहिए होती है। तो जो फास्फोरस और पोटास की जो मात्रा होती है वो खेत में जो तैयारी करते हैं, अंतिम जुताई करते हैं, उस समय खेत में मिला देना चाहिए। और जो नाइट्रोजन की मात्रा आधी मात्रा उस समय मिलानी चाहिए और जो आधी मात्रा जो बच जाती है उसको जब हम इस फसल की रोपाई कर देते हैं उसके लगभग 30 दिन बाद में, एक महीने बाद में लगभग टॉप ड्रेसिंग के द्वारा या अगर हम उसको ड्रिप के द्वारा खेती कर रहे हैं तो जो घुलनशील उर्वरक है जो उसकी आधी मात्रा बच जाती है उसको दो भागों में बांटकर आधी मात्रा 30 दिन बाद में और आधी मात्रा लगभग 45 से 50 दिन के बाद में खड़ी फसल में डालनी चाहिए, जिससे कि फसल की वृद्धि अच्छी होती है। और अगर कुछ पोषक तत्व ऐसे होते हैं जैसे कि टमाटर में अगर हम बात करें तो बोरोन जो एक पोषक तत्व है उसकी जब कमी हो जाती है तो फल फटने लगते हैं, जिसको हम बोलते हैं कि फलों का फटना या जो फ्रूट क्रैकिंग हो जाती है, एक बहुत बड़ी समस्या होती है टमाटर में जो बोरोन की कमी से होती है। तो इसमें हम बोरेक्स जो एक पोषक तत्व है उसका पॉइंट दो प्रतिशत का स्प्रे कर देते हैं, जिससे कि इस प्रकार की समस्या ही नहीं आती है। और जो भी माइनर पोषक तत्व होते हैं उनका भी हम जैसे जिंक है उनका भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। फोलियर जो फर्टिलाइजेशन है उसके द्वारा भी हम कर सकते हैं। और अगर हम बात करते हैं खरपतवारों की, खरपतवार भी इन तीनों फसलों में एक बहुत बड़ी समस्या होती है, क्योंकि सब्जी फसलें क्या होती है बहुत पौधे होते हैं उनकी दूरी पर लगाए जाते हैं। एक पौधे से जो दूसरे पौधे होती है और एक कतार से जो दूसरी कतार होती है उसकी दूरी अधिक रखी जाती है।
जी।
तो उनके बीच में क्या होता है कि खरपतवारों का प्रकोप बहुत अधिक हो जाता है शुरुआती तौर पर।
जी बिल्कुल।
तो शुरुआती तौर पर इनका नियंत्रण करना बहुत ज़रूरी होता है, अन्यथा ये मुख्य फसल जो हमारी फसल होती है उसकी वृद्धि को कम कर देते हैं और ये जो सारे पोषक तत्व होते हैं मृदा में वो ले लेते हैं।
ठीक। बिल्कुल। और योगराज डॉक्टर जी डॉक्टर गोगराज जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतनी महत्वपूर्ण जानकारी जो है वो आज के विषय के संबंध में दी।
तो इनका नियंत्रण करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इनका नियंत्रण जी।
इसके साथ ही डॉक्टर लाल, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप दोनों यहाँ आए और अपना समय दिया और बहुत अच्छी जानकारी आज आप हमने हमारे दर्शकों के साथ साझा की है।
जी धन्यवाद। धन्यवाद।
तो इसी के साथ हम उम्मीद करेंगे कि हमारे आज के कार्यक्रम में दी गई तमाम जानकारियां जो हैं वो आप सभी के ज़रूर काम आई होंगी। और इसके साथ ही आइए आपको बता दें कि अब अपने अगले लाइव hello Kisan कार्यक्रम के हमारे क्या विषय रहने वाले हैं। तो अगली बार जिन विषयों पर हम चर्चा करने वाले हैं वो है मोटे अनाज की खेती, और इसके साथ ही जो है वो हम आपको जानकारी देंगे केले की खेती के बारे में। तो इन दोनों ही विषयों के संबंध में अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप पहले से अपने प्रश्न हमें भेज सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी आप नोट करें। हमारा ईमेल आईडी है hello Kisan दो हज़ार पंद्रह एट जीमेल डॉट कॉम। अगर अपने प्रश्न आप रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं तो DD Kisan का कॉल सेंटर नंबर नोट कर लीजिए, एक आठ शून्य शून्य एक एक तीन शून्य छः शून्य। सोमवार से शनिवार सुबह छह बजे से रात दस बजे तक ये नंबर आपके लिए उपलब्ध रहता है। और अगर आप हमारे आज के कार्यक्रम को दोबारा से देखना चाहते हैं, तमाम जानकारियां हासिल करना चाहते हैं तो आप ये क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं। इससे आप सीधे हमारे यूट्यूब चैनल पर चले जाएंगे, वहां जाकर आप एक बार फिर से तमाम जानकारियां आज के कार्यक्रम से संबंधित हासिल कर सकते हैं। तो आज के लिए केवल इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, अपना रखिए ख्याल, देखते रहिए दूरदर्शन के साथ। नमस्कार।